अब बीए, बीकॉम, बीसी और एमे, एमकॉम करें इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जहाँ कोरोना से पुर्वसांसत शहाबुदीन की निधन हो गई है 21 अपरेल को कोरोना संक्रमित होने के बाद, इलाज के लिए दिल्ली के LNJP अस्पताल में भरती कराया गया था, जहाँ आज उनकी मौत हो गई है दिल्ली के तिहार जेल में उम्र कैद की सजा काट रहे, आरजेडी के पुर्वसांसत शहाबुदीन की जाच एक की सप्रेल को की गई थी, इस जाच में वे कोरोना पोजिटीव पाए गए थे, वे तिहार की दो नंबर जेल की हाई सुरक्छा सेल में बंद थे, उनका इस इपोर्ट के अनुसार तिहार जेल में बंद सोर से ज्यादा कैदियों में कोरोना वाइरस का शंक्रमाट पाये गया था, जिसके बाद जेल के अंदर हर कंप मच गया था, तब ही तिहार जेल प्रशाशन ने हाई अलर्ट जारी किया था, जिसके बाद पुर्वशांसत शहाबुदिन की निधन हो गई है 21 अप्रेल को कोरोना शंक्रमित होने के बाद इलाज के लिए दिल्ली के एलन जेपी अस्पताल में भरती कराये गया था जहां आज सुबा उनकी मौत हो गई सिक्षा एवन समाज में बहतर काम के लिए आईकॉन औफ बिहार से सम्मानित गुरू सम्मानित सिवान के प्रसित केमेस्ट्री टीचर संजीब कुमार मिस्र द्वारा संचाली संसकार केमेस्ट्री क्लासेश में आज ही नमांगन कराई और पढ़े केमेस्ट्री की बहतरीन पिछले 10 सालों से सिवान में सबसे बेहतरीन केमेस्ट्री में रिजल्ट देने वाल ये संस्था है यहां से लड़के कमेस्ट्री में बिहार और सिवेसी बुर्ड में 95-96 मार्स तक प्राप्त किये हैं ये संस्था बचों को 11-12 के साथ साथ जेई और नीट के प्रिप्रेशन के लिए प्रतिवद्ध है और परतिएक साल हजारों की संख्या में बच्चे यहां से लभानुईत होते हैं चिकित्सक के शेत्र में केरियर बनाना हुआ आसान बने इलेक्ट्रो होम्योपैथी चिकित्सक अधिकरत स्वास्तिय एव परिवार कल्यार मंत्रा लिए भारत सरकार निम्स इलेक्ट्रो होमियोपैथी कैंसर रिसर्च हॉस्पिटल साथ ही कैंसर जैसी जानलेवा बिमारी के इलाज कराने के लिए अब आपको बड़े शहरों में जाकर फटगना नहीं पड़ेगा क्योंकि आपके अपने शहर सिवान में कैंसर का सफल इलाज होता है जिहां डॉक्टर मुहमद इंतखाफ परवेज के यहां हरबस से निर्मित इलेक्ट्रो होमियोपैथी दुआरा कैंसर जैसी बड़ी और खतरनाक बिमारियों का सफल इलाज किया जाता है सबी पिलकार की कैंसर की बिमारियों में सफलता पूरवक इलाज के लिए आज ही संपर्क करें डॉक्टर मुहमद इंतखाफ परवेज सिस्वन ढाला लक्षमिपूर सिवान संपर्क नमबर है 947-22-50677